अब बचे हुए चावलों से ऐसे कुरकुरे करारे और ऐसे ज़बरदस्त टेस्टी पकौड़े बनके तैयार होंगे ना कि पूरा आप अकेले ही खा जाओगे। तो मानसून स्टार्ट हो गया, बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी ये पकौड़े आप ज़रूर बनाइए, वो भी बचे हुए चावलों से। तो मैंने यहाँ पर सुबह का चावल था जिसको मैंने शाम को यूज़ किया है, तो एक कटोरी इतना चावल बच गया था। जब भी थोड़ा सा चावल बच जाए ना, आप तुरंत ये पकौड़े बना सकते हैं बिना मेहनत के, बहुत ही कम टाइम में। तो बस आपको क्या करना है, ग्राइंडिंग जार में डालना है, बट ऐसा नहीं है कि आप इसको सिर्फ Leftover Rice से ही बना सकते हैं, फ्रेश राइस से भी बना सकते हैं। तुरंत तुरंत ताज़े राइस से थोड़ा सा वाटर स्प्रिंकल करेंगे हल्का सा, और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए हमने ग्राइंड करके रख लिया है। पता नहीं यहाँ पे वीडियो क्या हो गया था, बहुत ही पास से रिकॉर्ड हो पाया, उसके लिए सॉरी। तो आप सारा प्रोसेस देख लीजिए। अब आपको क्या करना है, ऐसा चॉपर लेना है या फिर हाथ से आप चॉप कर लीजिए। प्याज, ग्रीन चिली और धनिया की पत्ती लेनी है। तो दो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, एक मैंने यहाँ पर ग्रीन चिली ली है, आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद भर के खूब सारा धनिया की पत्ती डाला है, चॉप करके रखा था। इसको सबको बिल्कुल बारीक चॉप कर लेंगे। ये हैंड चॉपर तो सबके घर में आज के डेट में अवेलेबल है, तो इससे बहुत ही बारीक से, जितना बारीक आपको काटना उतना बारीक कट जाता है, नहीं तो आप हाथ से भी चॉप कर सकते हैं। ये डालने के बाद इसमें डाल दीजिए चावल में, फिर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, फिर आधा चम्मच, उसके बाद एक चम्मच जीरा, एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर डाला है। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको डाल देना है इसमें। उसके बाद यहाँ पर dry Mango Powder, इन सब का टेस्ट ना बहुत ही अच्छा आता है। तो बाइंडिंग देने के लिए दो चम्मच gram flour यानी besan लेना है, वो डाल देंगे। तो ये खाने वाला जो चम्मच होता है ना, हमने उसी से डाला है। सारी चीज़ों को बस आपको अच्छे से मिक्स करना है और देखते ही देखते आपके मिनटों में पकौड़े बन के तैयार हो जाएंगे। बहुत ही क्रिस्पी, besan से बाइंडिंग मिलेगी, चावल की वजह से बहुत ही कुरकुरे और करारे बनेंगे। तो तेल मैंने यहाँ पे गर्म होने रख दिया था। अब क्या करना है आपको, हाथों से इस तरीके से हल्का हल्का सा बॉल बनाना है। आप देख रहे हैं ना, छोटे बड़े आपको जैसे चाहिए। तो बिल्कुल हॉट ऑयल में आपको पकौड़े डाल देने हैं। तो आप तेल देख सकते हैं बढ़िया सा गर्म है। तो एक बार में जितने पकौड़े सिक जाए ना उतने ही डालिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा, क्योंकि चावल स्टार्टिंग में क्या होता है ना कि थोड़ा चिपकता है। डाल के बिल्कुल भी स्टर ना करें, थोड़ी देर बाद ये अपने आप ही आ, क्या होगा, कढ़ाई को छोड़ने लगेगा। तब आप स्टर करिए, उसको बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है, वो भी हाई फ्लेम में। जैसे ये हल्का गोल्डन हो जाएगा ना, आप देखिए ना, अब आपको यहाँ पर निकाल लेना है। वो क्यों? क्योंकि मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि इसको हम दोबारा एक्स्ट्रा फ्राई करने वाले हैं, बहुत ही टेस्टी आने वाला है। तो ये जैसे ही हल्का गोल्डन हो जाता है तो हम इसको क्या करते हैं, निकाल लेते हैं। इसको निकाल लेते हैं और फिर अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये सारे पकौड़े बना लेंगे। बनाने के बाद वापस से हम क्या करेंगे, इसको एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाने के लिए बिल्कुल हॉट ऑयल में एक मिनट के लिए हम दोबारा से डालेंगे और इसको डालकर अच्छे से एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे और फिर निकालेंगे। बस अब ये सेकंड टाइम जो फ्राई होके पकौड़े निकलते हैं ना, तो आपको खा के मज़ा आ जाएगा। इतने कुरकुरे करारे पकौड़े बनते हैं, वो भी बिना सोडा, बिना किसी उसके, क्योंकि चावल चावल में बहुत ही स्टार्च होता है, बहुत ही कुरकुरे बनते हैं। तो बस आप इसको निकाल लीजिए।
टिश्यू पेपर में अच्छे से ऑयल को स्ट्रेन करके और आपके देखते ही देखते बहुत ही टेस्टी वाले पकौड़े बन के तैयार है। तो बीच में वीडियो थोड़ा सा बहुत ही पास से रिकॉर्ड हो गया था, बट आप प्रोसेस देख लीजिए, आपको बहुत पसंद आएंगे। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही करारे ये पकौड़े। तो मानसून में आप जब भी थोड़ा सा चावल बच जाता है ना, आपको आलू प्याज के पकौड़े बनाने का मन नहीं है, उसमें बहुत टाइम लगता है, तो बस चावल में सारी चीज़ें अपने हिसाब से मिला लीजिए, कम या ज़्यादा आपको जो लग रहा है, और बस आप इसको गर्मा गर्म शाम की चाय के साथ एंजॉय करें। पसंद आए तो बाय।